हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम आपको कराने वाले हैं Swar ka Gyan। तो चलिए, कौन सा वाला स्वर है वो? आ। आ से होता है आम, आ से आलू, आ से आग, आ से आकार, आ से आदमी, आ से आकाश। बच्चों, ये है आ से बनने वाले शब्द। अब मैं आपको बताऊंगी कि आ को कैसे लिखा जाता है। देखिए, इसे लिखने के लिए सबसे पहले आपको, सबसे पहले आपको एक कर्व बनाना होता है। एक नंबर यहाँ पे वन लिखा हुआ है वहां तक। उसके बाद आपको नीचे की तरफ दोबारा एक कर्व बनाना होता है जहाँ पे टू नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपको एक लेटी हुई रेखा यानी कि स्लीपिंग लाइन बनानी है। फिर आपको उसके बाद एक स्टैंडिंग लाइन यानी कि एक, एक लंबी रेखा बनानी है और उसके बाद एक और सीधी रेखा बनानी है बच्चों, ठीक है। और उसके बाद इसे पूरा करने के लिए इसके ऊपर एक लेटी हुई रेखा यानी कि स्लीपिंग लाइन बनानी है। अब आप चाहें तो अपनी फिंगर को कलर में डिप करके आप ये दूसरी वाली एक्टिविटी कर सकते हैं। और इसको करने के लिए आपको जहां-जहां डॉट लगे हुए हैं उसके ऊपर अपनी फिंगर को ट्रेस करना है। तो देखिए बच्चों, देखा आपने, ये वन, उसके बाद आप नीचे आए, नीचे वाला कर्व बनाया आपने, ये, ये हो गया टू। उसके बाद एक स्लीपिंग लाइन बनानी है, ठीक है। उसके बाद एक सीधी रेखा यानी कि स्टैंडिंग लाइन और उसके बाद एक और स्टैंडिंग लाइन बनानी है, ठीक है। देखिए, और उसके बाद इसके ऊपर एक स्लीपिंग लाइन यानी कि लेटी हुई रेखा बनानी है। तो ये आपका इस तरह ये जो आ है ये लिखने का अभ्यास हो जाएगा। Thank you बच्चों।